इमलिया रोड को लेकर कावडियों में काफी आक्रोश दिखाई दे रहा है बतादी कि नैसी पोर्जिले के समस्त विधायकों एवं प्रिशासन को इमलिया रोड की खस्ता हालत की चानकारी है फिर भी इस रोड को अंदेखा किया जा रहा है ये रोड 15 से 20 गाव को जोडती है एवं स्कूल बच्चों से लेकर हर व्यक्ति को काफी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है कावडियों का कहना है कि जब भी किसी अधिकारी या सांसत विधायकों से बात की जाती है तो वो हमेशा आश्वासन देते हैं कि रोड का रोड सेंशन हो गई है जल्द ही बनन वाली है लेकिन अभी तक रोड का निर्मान शुरू नहीं हुआ है इसलिए हम सभी कावडियों ने पैसला लिया है कि प्रशासन यदि कोई हल निकालता है तो ठीक है वरना हम सभी मिलकर जन आंदोलन करेंगे कि मैं आपको बता दू तैसिल्दार से लेके पूर में जो नितनगट करी जो थे स्राक परिभन मंत्री हम उन तक अपनी फाइल यहां ते पूंचा चुके हैं अपके वल हमारे पास ही की जरिया बचा है जनाल नोरल उसकी तैयारी लगवा हम पूरे ग्रामियों कर रहा है हम हमारे वह पूरे साथ है हमारे साथ और मैं यहां से कहना चाहूं को असासन प्रसासन को यदि तीन महीने में इस रोट का जो भी नर्मानकार संबंधियत वादेश नहीं पारत करते हैं तो निश्य दूरूप से ग्राम में वलिया बासाद ही और अन्य जो गाहों इस रोट से यारी